यूट्व पर जो सबसे most important ची होता है ना वो था आपके वीडियो का thumbnail दोस्तों आप कितना भी बेस बीडियो बनालो बेस टाइटल डालो बेस डिस्क्रिप्शन डालो बेस से बेस टैग भी डालो लेकि दोस्तों आपका वीडियो का अगर आपका thumbnail बेस नहीं रहेगा तो आप आपके वीडियो पर कोई भी क्लिक नहीं करेगा और आपके वीडियो पर भाई भ्यूज नहीं आएगा और उस्तों हो भी सकता है कि आपने रिचर्चबल कॉंटेंट को पर वीडियो बनाया तो आपको वीडियो पर कोई क्लिक करके और आपके वीडियो पर 10 से 20 दे देता ह कि क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि आप काफी time से मेनत करते हो वहें अच्छे साथी video के दिचिंग करते हो, लेकिन अपने वीडियो पर thumbnail बनाने पर आप मेनत नहीं करते हो क्योंकि आपको पता नहीं है कि इस तरीका से एक बेस्ट थमनेल को बनाय जाता है तो दूस्तों अगर आपको भी नहीं पता है कि इस थमनेल को या कीनिकवल थमनेल को कैसे बना जाता है अपने mobile phone के मदद से तो दोस्तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यदा इंपॉर्स है क्योंकि आज की इस वीडियो में दोस्तो मैं आपको thumbnail बनाने का पूरा पूर से सिखाने वाला हूँ दोस्तो अगर आप mobile से जबनाते हो यह आपने laptop से बनाते हो तो आप ःस्तो कुस तरीका से बतना और कौन सा इस आप को बनाना कहां दोस्तो बेसे किली मैं जो अपना thumbnail बनाता हॉ है कि हम अपने फोन चैनल को बनाता हूं और उस अपने बनाता किसी भी laptop लेपटाप फीस में अपने Thumbnail को नहीं बनाते हैं मैं अपने mobile phone से उस thumbnail को बनाता हूँ भी और पीक्सर लैप की मदद से आप भी चाहते हैं कि एक best professional thumbnail बनाना जिससे आपके विड़ो वाराल जाये और आपके वीडियो पर अच्छा का सब भी हो जाए तो दोस्तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यदा ही इंपॉर्णेस है आज की इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा थम्निल बनाना जो की पिक्सल लैब आप के मदद से वीडियो आप थम्निल कैसे बना सकते है अपने वीडियो के लिए तो वीडियो दोस्तो काफी इंपॉर्मेटिव है अगर आप थम्निल बनाना चाहते है मिने मुबाइल फोल्ब से एक क्लिपबर थम्निल तो उसके लिए आपको करना क्या होगा कि आपको सेंपल से लिखना है और प्लेस्टर में आने के बाद आप अब तो यहां पर पिक्सलेब से थमंदिल को बनाते हैं यहां पर इसका डॉन्लोड़र सौ मिलियन है और उपन जैसी दोस्तो आप करते है डाउन्लोड करने के बाद तो कुछ इस तरीका कर आपको सामने इंटरफेस सो हो जाएंगे अब यहां पर दूस्तों करना है कि आपको जूछक सकते हैं तो मैं यहाँ पे सुछ करते हैं कुछ इस तरीगा के गड़ार को चूच करने के बाद दूस्तों मैं यहाँ चाहते हैं जैसे यहां पर प्लस का इक अपना क्लिक करना है और यहां से दूस्तों उपर एक प्लस का इकन है जहां पर आपको क्लिक करना है और जैसे यहां पर एक क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद एक यह राइट वाला जो एक option है उसको आपको click करना है और इसका दोस्तों इस तरीका से कर ले रहा है यहाँ पर दोस्तों आपको करना कहा है कि इसको यहाँ पर adjust कर लिया हूँ यहां पर मैं अर्जेस्ट कर लिया हूँ और यहां पर जुस्तों अर्जेस्ट करना है और इस तरीका से आपको यहां पर खिच के इसको बड़ा करना है यहां पर जैसे आप खिचके बड़ा करते हैं तो इसको यहां पर इधर भी रख सकते हैं और यहां पर चाहते हैं तो इसको और भी बड़ा कर सकते हैं अब दूस्ते यहां पर करना के है कि इसको आपको किलिक करना है यहां पर किलिक करने के बाद इस तरीकास आपको करना है चाहिए इस तरीकास आप छोटा रहना चाहते तो छोटा कर सकते हैं यहां पर बड़ा करना चाहते तो बड़ा कर सकते हैं तो मैं यहां पर इतना रख दिता हूँ और यहां पर दोस्तों आपको लिखना है दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर दोस्तों आपको लिखना है जो भी आप चाहते हैं उसको लिख सकते हैं तो मैं आप यहां पर लिख देता हूँ तो यहां पर लिख लेता हूँ तो यहां पर दोस्तों आना है और इस जगह पर आपको करना क्या है कि आपको thumbnail बनाने time दोस्तों आपको यहां पर जो भी आपना लिखना चाहते हैं आप अपना दो भी thumbnail का title है उसको आप यहां पर thumbnail का title दे दिजिए अब दूस्तों यहां पर आपको आना है यहां पर फोंट का एक ओप्सन है जो कि यहां पर देख सकते हैं और जैसे फोन पर आप क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको करना है ब्लोगर सेंट बोल्ट पर क्लिक करना है और जैसे यहां पर सेंट बोल्ट पर क्लिक करते हैं तो इसका जो साइज है दूस्तो साइज इस तरीका से आप यहां पर बड़ा कर दीजिए अब दूस्तों आपको करना कहा है कि इस वाला पार्ट को ऐसा करना है और यहाँ पर दूस्तों आपको और जिस्ट कर देना ताकि आपका जो है एक वर्ड जो आपका है बहुत ज़्यदा अक्रिक्टिव लगे तो इसको आपको थोड़ा सा बड़ा करना है और यहाँ पर दूसरी इस तरीका से add करना है और add करने के बाद दूसरी यहाँ पर करना कहा है कि samples ही इसको lock कर देना है अब दूसरी में यहाँ पर इसको lock कर देता हूँ और lock करने के बाद इस वाले को यहाँ पर अपने हिसाब से adjustment आपको कर दिना है और यहाँ पर दोस्तों इसको रख लेना है अब दोस्तों यहाँ पर इसको मैंने रख लिया है और यहाँ पर रखने के बाद फिर से आपको हाइप कर डिए और करने काई लुद देख सकते हैं कितना अठ्रेक्टिव लग रहा है और इसको चाहते हैं तो यह पर बैग्राउंड भी कर सकते हैं यहां पर बैग्राउंड को खुड़ अब दोस्तों है करना क्या है कि अच्छे आना है और आने कब बैग्राउंडirmand आपको यहां पर कम कर देना है इस तरीका से हो गया है यहां पर साइज को करना क्या है कि साइज पर आना है और साइज पर इसको आने के बाद इस तरीका से साइज को छोटा कर देना है अब दूसरे यह हो चुका इस तरीका से कुछ बन चुका है अब यहां पर दूसरों आपक को चेंज करना है और यहां पर कुछ इस तरीका से बनाना सीखो सो मैं यहां पर दोस्तो लिख लिया हूं अब दोस्तो लिखने के बाद करना क्या है यहां पर इसको और जेस्ट कर देना है और जेस्ट करने के बाद इसका दोस्तो जो साइज है इसका साइज को यहां पर बोल् तो यहां पे दोस्तो करक्या सकते हो तो कि यहां पर अपना थम निल को भी लगा सकते हैं सो यहां पर मैं इसको कर दिए इतना बड़ा और यहां पर आपको करना क्या है कि यहां पर दूस्तों आप यहां पर थमनिल को लगा लिजे तो थमनिल को लगाने के लिए दूस्तों आपको करना क्या है कि सेंपल सी आपको आना है यहां पर प्लस करना है और जैसे यहां पर फ ले लिया हूँ और इस थम्दिल को दूस्तों इस तरीका से यहां पर करना है क्लिक और यहां पर दूस्तों करना है इस तरीका से यहां पर अगर आप चाहते हैं कुछ इस तरीका से नहीं तो दूस्तों यहां भी कर सकते हैं और इसको दूस्तों करने के बाद अब यहां पर क् पर्म गलेरी पर चूच करना है ठीक पर ञासे आप गलेरी थो फिर थो खिर करते तो फीर से आपको यहां पर गलेरे से यक थंडिल को ले लाना है अब दोस्वे मैंने एक यहां पर और थंडिल को ले लिया है और इस तौन सब्सक्राइब करना है जो कि लग रहा है अब यहां पर दोस्तों नीचे क्या लिखना आपको कि सिर्फ यहां पर आपको लिखना है पांच मिनट में बनाना सीखो यहां पर दोस्तों करना क्या है कि आपको यहां पर आपको इडिट आल आप्शन बना है और इस आला टेक्स को हटा जेना है और यहां लिखना दोस्तों सिर्फ पांच मिनट में इस तरीका से आपका जो थमनेल है यहां पर बनकर रेडियो होने वाला है उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या कुछ टाइम के लिए वेट करना है यहां पर दोस्तों कुछ इस तरीका से लिखना है और दोस्तों यहाँ पर करना क्या है इसका color को यहाँ पर black करना है और black करने के बद दोस्तों आपको करना क्या है कि sample सी इसका font है font size को दोस्तों आपको फिर से bolt blogger करना है और blogger करने के बद दोस्तों आपको करना क्या है फिर से आपको यहाप सेप्स पर आना है देन आपको एक सेप्स को किलिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको इस तरीका से इतना size करना है और size करने के बद आपको यहाप करना क्या है कि इस वाला जो word आपने लिखा है इस word को यहाँ पे आना है और to front पर आपको click करना है जैसे front पर करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा और इस वाला जो अंदर वाला front है दोस्तों उसको करना क्या है कि उसका color को यहाँ पे change कर देना है यहाँ पे मैं जोस्तों उसका color change कर लेता हूँ और उसका color जो है yellow कर देता हूँ ताकि attractive लगे यहाँ पे yellow हो चुका है अब दोस्तों यहाँ पे जो आपका thumbnail है वो पूरा तरीका से दोस्तों attractive बनकर ready हो चुका है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं अपने हिसाप से अच्छा से adjustment कर देना है अगर आप दोस्तों चाहते और भी अगर आपका size बड़ा करना है जैसे कि यहाँ पे आपको और इसको आपको करना कहा है कि samples यहाँ पे आपको यहाँ पे log कर देना है अब log करने के दोस्तों size को करना कहा है कि इस size को दोस्तों आपको यहाँ पे बड़ा करना है यहाँ पे दोस्तों जो आपका thumbnail है काफ़ अट्रेक्टिव लग रहा है और आपका thumbnail बनकर ready हो चुका है तो कुछ इस तरीका से दोस्तों आप एक professional thumbnail बना सकते हो अपने mobile phone के मदद से आई होब दोस्तों आज की वीडियो होए जो के काफ़ी आपको इंट्रेस्टिंग लगाए तो वीडियो का लाइक किजे दोस्तों चानल पर पहले बाला है तो चानल को भी सस्क्राइब कर लिजे